नमस्कार साथियों, मेरा नाम है rishabh rajpoot और आप देख रहे हैं khabarhaat और आपका इस समय की न्यूज अपडेट्स वाली वीडियो में हार्दिक स्वागत है। तो चलिए अब तक के कुछ मुख्य न्यूज अपडेट्स के बारे में बात की जाए। पंजाब हरियाणा के शंभू बॉर्डर पर बैरिकेडिंग तोड़ने की कोशिश, पुलिस ने ड्रोन से आंसू गैस के गोले छोड़े। पंजाब से किसानों का दिल्ली कूच शुरू हो गया है। बारह फरवरी की रात चंडीगढ़ में साढ़े पांच घंटे चली मीटिंग में किसान नेताओं और केंद्रीय मंत्रियों के बीच एमएसपी गारंटी कानून और कर्ज माफी पर सहमति नहीं बन पाई थी। किसान मजदूर मोर्चा के संयोजक सरवण सिंह पंधेर ने कहा, सरकार किसानों की मांगों को लेकर सीरियस नहीं है, उनके मन में खोट है, वह सिर्फ टाइम पास करना चाहती है। हम सरकार के प्रस्ताव पर विचार करेंगे, लेकिन आंदोलन पर कायम है। kisan andolan को देखते हुए अर्जुन मुंडा का बयान आया सामने। अर्जुन मुंडा ने प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा, परामर्श की आवश्यकता रहेगी, इसके लिए हमें राज्यों से बात करने की आवश्यकता है। हमें चर्चा के लिए एक मंच और समाधान ढूंढने की जरूरत है। भारत सरकार किसानों के हितों की रक्षा करने के लिए बाध्य है। जनता को परेशानी में नहीं डालना चाहिए। किसान यूनियन को ये बात समझनी चाहिए। केंद्रीय मंत्री ने आगे कहा, सरकार को जानकारी मिली है कि कुछ लोग वातावरण को प्रदूषित करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं किसानों से कहना चाहूंगा कि वे इससे बचे। कुछ मुद्दों पर सहमति बन गई है, हम कुछ मुद्दों पर काम करने के लिए समाधान ढूंढ रहे हैं। congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष malika arjun khadge ने भाजपा सरकार पर किसानों की आवाज को दबाने का आरोप लगाया है। खड़गे ने केंद्र सरकार पर यह आरोप तब लगाया जब करीब हजारों की संख्या में किसान पंजाब से दिल्ली पहुंचे। खड़गे ने बताया कि अधिकारियों ने किसानों को शहर में प्रवेश करने से रोका। कटीले तार, ड्रोन से आंसू गैस, कीले और बंदूकें, सबका है इंतजाम। तानाशाही modi सरकार ने किसानों की आवाज पर जो लगानी है लगाम। याद है ना, आंदोलन जीवी व परिजीवी कहकर किया था बदनाम और 750 किसानों की ली थी जान। महाराष्ट्र के पूर्व सीएम ashok chauhan आज भाजपा में शामिल हो गए। ashok chauhan मुंबई में भाजपा कार्यालय पहुंचे, जहां महाराष्ट्र के डेप्यूटी सीएम devendra fadnavis और महाराष्ट्र भाजपा के अध्यक्ष चंद्रकांत बावनकुले ने पार्टी में उनका स्वागत। ashok chauhan के साथ ही congress के पूर्व एमएलसी अमर राजुरकर ने भी भाजपा की सदस्यता ली। ashok chauhan ने आज सुबह ही भाजपा में जाने की पुष्टि कर दी थी। ashok chauhan ने सोमवार को congress पार्टी की प्राथमिक सदस्यता और अन्य सभी पदों से इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद से ही चौहान के भाजपा में जाने की चर्चा थी। लोकसभा चुनाव 2024 में congress की जनरल सेक्रेटरी priyanka gandhi उत्तर प्रदेश की rai bareli सीट से चुनाव लड़ सकती है। यहां से congress की पूर्व अध्यक्ष sonia gandhi 2004 से चुनाव लड़ती आ रही है। सूत्रों के मुताबिक इस बार पार्टी सोनिया को राजस्थान से राज्यसभा भेजने पर विचार कर रही है। दरअसल 27 फरवरी को होने वाले राज्यसभा चुनाव के लिए दिल्ली में congress अध्यक्ष malika arjun khadge के आवास पर सोमवार शाम अहम मीटिंग हुई। इसमें sonia gandhi को पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की खाली हो रही राज्यसभा सीट ऑफर करने पर चर्चा हुई। आपको यह भी बता दिया जाए, priyanka gandhi ने आज तक कभी चुनाव नहीं लड़ा है। rai bareli की सीट congress की सबसे सुरक्षित सीट मानी जाती है। उन्नीस सौ बावन के पहले लोकसभा चुनाव के बाद यहां पर congress पार्टी सिर्फ तीन बार हारी है। तो ये थे अब तक के कुछ मुख्य अपडेट्स। आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई हो। इस चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मैं हूं आपके साथ rishabh rajpoot, देखते रहिए khabarhaat ताकि हम आपको इसी तरह से अपडेटेड रख सकें। धन्यवाद।